Hello Friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका super fast study and experiment पर। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Pump Strainer के बारे में, जिसे कि pump suction strainer भी कहा जाता है। क्या होता है ये, कहाँ पर इसे इंस्टॉल किया जाता है और इसका क्या काम है, यानी इसके फंक्शंस क्या क्या हैं, उसके बारे में हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, ऐसे ही industrial technical videos, mechanical engineering field से रिलेटेड वीडियोस इस यूट्यूब चैनल पर मैं अपलोड करता रहता हूँ। 830 से ज़्यादा वीडियोस जो हैं अब तक मैंने अपलोड कर दी हैं और मैं रेगुलरली नए नए वीडियोस जो है वो अपलोड करता रहता हूँ। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि हर एक नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच पाए। तो फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बने रहिएगा वीडियो में अंत तक। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि आखिर ये Strainer kya hota hai. तो देखिए, Strainer एक डिवाइस है जिसको इंस्टॉल किया जाता है पंप के सक्शन पाइपलाइन में और इसीलिए इसे Suction strainer भी कहा जाता है। और जस्ट पंप के सक्शन लाइन में इस, इसको इंस्टॉल किया जाता है जहां से सक्शन ले रहा है पंप, है ना, यानी कि पंप में जहां से वाटर वाटर या फिर जो भी फ्लूइड वो पंप कर रहा है वो जहां से एंटर करता है, सक्शन होता है पंप में, उस लाइन में इसे लगाया जाता है और मोस्टली इसे पंप के पास में ही लगाया जाता है, है ना। अब बात कर लेते हैं कि आखिर Strainer का क्या काम है। तो देखिए फ्रेंड, ये एक तरह का फिल्टर है, ये एक मैकेनिकल फिल्टर है जो कि फिल्टर करता है फ्लूइड में जो भी सस्पेंडेड पार्टिकल्स हैं, कुछ भी अगर डस्ट पार्टिकल्स हैं, फॉरेन पार्टिकल्स हैं आपके फ्लूइड में, तो उसको ये फिल्टर कर लेता है, है ना। फिल्टर करके फिर जो क्लीन जो फ्लूइड है उसको पंप में एंटर कराता है। ये इमेज देख लीजिए, देखिए यहाँ पर ये मोटर है, मोटर किससे कनेक्टेड है, पंप से। ऊपर जो गया है वो डिस्चार्ज लाइन है, यानी कि पंप का जो भी फ्लूइड है वो इस लाइन से डिस्चार्ज होगा और उसके आगे में जो है वो सक्शन लाइन है और वहाँ पर एक वाई शेप का एक इक्विपमेंट आपको दिख रहा है, वही आपका Strainer है, है ना। तो देखिए सक्शन साइड में पंप के पास जस्ट लगा हुआ है। अब उस साइड से अगर कुछ भी suspended particles, dust particles, foreign particles जो हैं वो अगर आते हैं तो यहाँ पर वो उसको सेपरेट कर लेगा और सेपरेट कर लेगा तो ये देख सकते हैं आप वाई शेप में है, तो यहाँ पर नीचे पे वो कलेक्ट कर लेगा। ड्यू टू ग्रेविटी जो सस्पेंडेड पार्टिकल्स हैं वो वहाँ पे नीचे में कलेक्ट हो जाएंगे फिल्टर में और फ्रेश वाटर जो है वो ऊपर की तरफ पंप में फ्लो हो जाएगा। इस इमेज से समझिए, इसमें जो फिल्टर बना होता है वो स्टेनलेस स्टील का बना होता है, जिस जो कि अलग-अलग साइज में अवेलेबल होता है और एज पर our requirement हम उसको सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ से आपका जो है फ्लूइड है वो एंटर करता है इस साइड से और फिर यहाँ पर फिल्टर होकर के क्लीन जो फ्लूइड है वो यहाँ पर से एग्जिट हो जाता है, पंप की तरफ सक्शन में चला जाता है और जो भी पार्टिकल्स हैं सस्पेंडेड पार्टिकल्स वो इस कैविटी में रुक जाते हैं। ये आपका वाई टाइप Strainer है, सबसे ज़्यादा इसी का इस्तेमाल किया जाता है क्योंकि यहाँ पर जो है सस्पेंडेड पार्टिकल्स को सेपरेट किया जा रहा है, तो इसे रेगुलर टाइम इंटरवल के बाद क्लीन करना भी बहुत ज़रूरी है। तो इसको क्लीन करना भी बहुत आसान है। यहाँ पर जो नीचे पोर्शन आप देख रहे हैं ये इसका कैप है। इस कैप में बोल्ट्स लगे होते हैं, नंबर ऑफ बोल्ट्स, जिसे कि आप खोल करके इसके अंदर के स्टेनलेस स्टील के केज को निकाल सकते हैं, फिल्टर्ड केज को, और उसे क्लीन कर सकते हैं। जितने भी सस्पेंडेड पार्टिकल्स हैं वो यहाँ से नीचे हो जाएंगे, नीचे आप बाहर निकाल सकते हैं उसको और फिर क्लीन करके वापस इसको इंस्टॉल कर सकते हैं। इसको क्लीन करते रहना बहुत ही ज़रूरी है। अगर आप इसको रेगुलर टाइम इंटरवल पे क्लीन नहीं करेंगे तो क्या होगा, यहाँ पे कंटेमिनेंट्स पार्टिकल्स ज़्यादा हो जाएंगे और आपका पंप का जो डिस्चार्ज कैपेसिटी है वो कम हो जाएगा, क्योंकि उसका सक्शन भी कम हो जाएगा, क्योंकि वहाँ पर का एरिया जो है वो ब्लॉक होते जाएगा। जैसे जैसे कंटेमिनेंट्स पार्टिकल्स जो है वहाँ पे कलेक्ट होते जाएंगे, सक्शन एरिया कम होता जाएगा और जैसे कम होते जाएगा आपका डिस्चार्ज फ्लो रेट भी कम हो जाएगा। तो जैसे आपके पंप का अगर डिस्चार्ज फ्लो रेट कम होने लगा है तो आपको तुरंत अपने Strainer को वहाँ पर क्लीन कराना चाहिए। अब हम बात कर लेते हैं कि क्या-क्या एडवांटेजेस हैं अगर हम पंप के साथ में सक्शन साइड में Strainer का इस्तेमाल करते हैं। तो सबसे पहला एडवांटेज तो ये है कि हमारा जो पंप है वो पंप को प्रिवेंट करता है ये Strainer डैमेज होने से, क्योंकि अगर देखिए कोई भी dust particles, contaminants, solid particles अगर आपके पंप में आएंगे, इम्पेलर्स में आएंगे, केसिंग से टकराएंगे, इम्पेलर से टकराएंगे, तो धीरे-धीरे उसको वियर आउट करेंगे और उसकी लाइफ जो है वो कम हो जाएगी। दूसरा सबसे बड़ा एडवांटेज ये है कि अगर आपके पंप में और पाइपलाइंस में डस्ट पार्टिकल्स, कंटेमिनेटेड पार्टिकल्स नहीं जाएंगे तो आपकी जितनी भी पाइपलाइंस है और उसमें जितने भी वॉल्स हैं वहाँ पर जैमिंग और चोकिंग की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व आउट हो जाएगी, यानी कि वो नहीं होगा, पाइपलाइन में जाम नहीं होगा, चोक नहीं होगा। तो Strainer के लगे होने से आपके पंप की जो लाइफ है वो भी बढ़ जाएगी और साथ में आपके पंप की इफिशियंसी है वो भी बढ़ जाएगी। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो थी हमारी Pump Strainer के ऊपर, Suction strainer के ऊपर। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर एक परसेंट भी ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।